A very good evening to all of you दोस्तों, सबका स्वागत है Success Key98 पे। हम लेकर आए हैं जनरल नॉलेज से क्लास नंबर 36। दोस्तों आपको बता दें कि अभी तक लगभग 35 ऐसे क्यूज हो चुके हैं जो कि आपके जनरल नॉलेज में हम लोग क्वेश्चन आंसर दे चुके हैं। हर क्वेश्चन आंसर के क्यूज में एक चीज़ आप लोगों ने कॉमन देखा होगा कि हम लोग रोज आपको टाइमिंग बताते हैं, पर उस टाइम पे आप लोग आ ही नहीं पा रहे हो। कारण क्या है कि बहुत, देखिए स्टूडेंट तो बहुत हैं, पर बहुत लोग ना उस टाइम पे नोटिफिकेशन नहीं जा पा रहा है। तो इसलिए आप लोग टाइम एकदम ध्यान रखिए कि साढ़े आठ बजे आपको क्लास अटेंड कर लेना है। एनी how ये क्लास पब्लिश कर दी जाती है। अगर नहीं भी जानते हो तो अपने दोस्तों को शेयर कर दो, एटलीस्ट उनको भी टाइम पता चल जाए और ये क्यूज अटेंड करें, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे लेकर आते हैं हम लोग हर एक टॉपिक से, चाहे आपके ज्योग्राफी से हो, हिस्ट्री से हो, या फिर पॉलिटी से या इकोनॉमिक्स से। वो हर एक क्वेश्चन जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होता है। दोस्तों अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा इस बेल आइकन को दबा के, ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले हम भेज सकें। दोस्तों टाइमिंग एक बार फिर से आप नोट कर लीजिए, शाम को साढ़े आठ बजे की क्लास होती है जनरल नॉलेज की। क्लास बिल्कुल मत मिस कीजिए, बहुत सारे। और आज एक टॉपिक जो है पॉलिटी का, जो दस क्वेश्चन है वो दस क्वेश्चन जरूर देखिएगा, क्योंकि ये स्टैटिक जीके का क्वेश्चन है पॉलिटी का, और ये क्वेश्चन अगर आप लोगों ने छोड़ दिया तो शायद पछताओगे, है ना। तो चलिए इसका पीडीएफ आप लोग शेयर कर, हम लोग शेयर करते हैं Success Key98 के ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल पे इसका लिंक शेयर कर दिया जाता है, या तो आप Success Key98 dot in पे जाके भी इसका pdf download कर सकते हैं। आज का पहला प्रश्न देखते हैं और क्यूज अटेंड कीजिए आप लोग सभी, और क्यूज शुरू करते हैं। तो ये रहा आज का पहला सवाल कि निम्नलिखित विद्वानों में से कौन सा हड़प्पा सभ्यता के निशानों की खोज करने वाला वो पहला व्यक्ति था। चलिए आंसर कीजिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है और ये आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। इनफैक्ट हड़प्पा संस्कृति से अब आरआरबी जेई में बहुत सारे प्रश्न पूछे जाने लगे हैं। तो आशा करते हैं कि सभी क्वेश्चन को आप लोग नोट कर रहे होंगे और इसका पीडीएफ संभाल के रख रहे होंगे। आंसर है इसका सी, नोट कर लीजिएगा, it's a Kingham, note कर लीजिएगा, it's a Kingham. Note करते रहिएगा सारे क्वेश्चन, और एक बार जैसे आउट ऑफ फोर्टी आप लोग कितना सही कर रहे हैं वो जरूर आप लोग बाद में बताएंगे लास्ट में, ओके। चलिए आउट ऑफ फोर्टी आपने कितना सही किया। दूसरा क्वेश्चन, हर क्वेश्चन के लिए तीन सेकंड टाइम मिलता है आपको आंसर करने के लिए, तो तीन सेकंड के अंदर ही आप अपने आंसर यहाँ पे कमेंट कर दिया करें। बहुत लोग जुड़ रहे हैं यहाँ पे। चलिए, निम्नलिखित में से कौन हड़प्पा सभ्यता के अध्ययन से जुड़ा है? चलिए फटाफट आंसर कीजिएगा दोस्तों, अध्ययन से जुड़ा हुआ है ये। तो ऑप्शन है Charles Means, it's a it's a king Kingham और M Wheeler, it's a M S Watts. तो ये चार में से आपको आंसर करना है नीचे कमेंट बॉक्स में कि कौन से आंसर आपके सही हैं। चलिए हड़प्पा सभ्यता से तीन सेकंड हो चुके हैं दोस्तों, आपका आंसर है यहाँ पे it's a D. जी हाँ, बहुत सही, आप लोग आंसर करते रहिए और जैसे जैसे क्यू शुरू हो रहा है ना, आप लोग एक दूसरे को शेयर कर दीजिए थोड़ा सा, है ना। आप लोग शेयर कर दीजिएगा तो एटलीस्ट क्यूज शुरू होने से पहले ही, जैसे क्यूज में इंट्रो इंट्रो देता हूँ मैं, उसी बीच आप लोग सब शेयर कर दें अगर आप लोग साढ़े आठ बजे यहाँ पे पहुँच जाते हैं तो।
क्योंकि हर तीन सेकंड के बाद आपको आंसर यहाँ पे सही देना है, तो सोच समझ के दीजिएगा। और पॉलिटी के लास्ट दो दस क्वेश्चन देखना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि वो स्टैटिक जीके का क्वेश्चन बन सकता है आपके एग्जाम में। अगला क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पे मेगालिथिक, मेगालिथिक संस्कृति जो है वो 500 बीसी यानी कि बिफोर क्राइस्ट से लेकर 100 एडी तक ये चला था। हमें दक्षिण भारत के ऐतिहासिक काल में लाता है। ये जो काल है दक्षिण भारत के ऐतिहासिक काल से जुड़ा हुआ है। और ये मेगालिथिक किसका इस्तेमाल किया करते थे? तो पत्थर के बने हथियार, उपकरण और पत्थर से बने औजार, पत्थरों के बड़े टुकड़ों से घिरी कब्रें या फिर पत्थर से बने दैनिक उपयोग की वस्तुएं। तो आपके ऑप्शन यहाँ पे सामने है, नीचे कमेंट बॉक्स में आंसर कमेंट कीजिएगा। आपके तीन सेकंड होते हैं ओवर। अब यहाँ पे आंसर होगा दोस्तों it's a सी, पत्थर के बड़े टुकड़ों से घिरी हुई कब्रें बनाया करते थे, मेगालिथिक संस्कृति में इसका जिक्र किया गया है। दोस्तों अगला क्वेश्चन है यहाँ पे कि किस शासक ने सिंहासन के लिए अपने पिता बिंबिसार, देखिए यहाँ पे अलग हो चुका है एक्चुअली, ये बिंबिसार एक में होगा इनका नाम था, ठीक है, बिंबिसार की हत्या कर दी थी। तो शासक थे वो बिंबिसार उस समय, और उस सिंहासन को हथियाने के लिए उन्होंने अपने पिता बिंबिसार की हत्या कर दी थी। तो ऑप्शन है अशोक, क्योंकि ये भी उनके पुत्र थे, अजातशत्रु, कनिष्क और सिमुत। तो आंसर नोट कीजिएगा दोस्तों, यहाँ पे अजातशत्रु जो थे उन्होंने अपने पिता बिंबिसार की हत्या की थी, किस लिए? तो सिंहासन को अपने नाम करने के लिए। पर ऐसा कुछ दिनों तक चलता रहा, उसके बाद सम्राट अशोक ने ही इनकी जगह ली थी। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर कीजिएगा फटाफट आंसर। इनमें से कौन सम्राट अशोक की पत्नी थी जिसने उसे प्रभावित किया था? चलिए ये एक अच्छा क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आ सकता है और इनफैक्ट आया हुआ है आपके एग्जाम में। तो आंसर है दोस्तों it's a D Karuvaki. Note कर लीजिएगा, it's a Karuvaki is the right answer. अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स, त्रिपिटक। त्रिपिटक किसकी धार्मिक पुस्तक है? ये क्वेश्चन मैंने बहुत बार बताया भी आपको। अब आंसर लगता है कि आप लोग बहुत सही दे रहे होंगे, यहाँ पे नीचे कमेंट कर रहे हैं, बहुत लोग जुड़ रहे हैं, एक दूसरे को जोड़ते रहें, सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है दोस्तों। चलिए फटाफट आंसर कीजिएगा। यहाँ पे त्रिपिटक जो है वो किसकी धार्मिक पुस्तक है? तो आंसर कीजिएगा दोस्तों इट्स अ बी. नोट कर लीजिएगा, बौद्ध धर्म से जुड़ा हुआ है, इनकी बौद्ध धर्मों की एक धार्मिक पुस्तक है। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन। देखिए जितने लोग जुड़ रहे हैं एटलीस्ट प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को, नए लोग जो जुड़ रहे हैं और जो पुराने लोग जुड़े हुए हैं अगर उन्होंने बेल आइकन नहीं दबाया है तो बेल आइकन दबा लीजिएगा, ताकि वो सारे क्वेश्चन हम आप तक सभी पहुंचा सकें जो कि इस वीडियो इस चैनल के माध्यम से हम पहुंचे पहुंचा रहे हैं। और ये क्वेश्चन है कि चरक किसके प्रसिद्ध दरबारी चिकित्सक थे?
चलिए आंसर कीजिएगा, तीन सेकंड का टाइम देता हूं आपको यहाँ पे दोस्तों, तीन सेकंड के अंदर आप यहाँ पे आंसर कमेंट कर दीजिएगा। और आंसर होता है it's a D, Kanishka के। जी हाँ, ये कनिष्क जो थे आ, ये बिंबिसार के समय के एक राजकुमार हुआ करते थे। तो चरक जो थे इनके प्रसिद्ध दरबारी थे। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है यहाँ पे कि यूनानियों को भारत से बाहर निकाल दिया गया था। ऑप्शन है चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के द्वारा, अशोक के द्वारा या फिर बिंदुसार के द्वारा। ठीक है, या बिंबिसार या बिंदुसार नाम एक ही है इनका। ठीक है, नोट कर लीजिएगा। आंसर होता है दोस्तों it's a Chandragupta Maurya के द्वारा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन, महावीर की माँ कौन थी इसमें? चलिए आंसर कीजिएगा दोस्तों फटाफट। नाइन्थ क्वेश्चन है, महावीर की माँ कौन थी? और बहुत लोग जुड़ रहे हैं, वो प्लीज़ सभी आंसर करें, यहाँ पे सिर्फ क्यूज देखें नहीं। अगर आंसर यहाँ पे आप करोगे तो आपको क्वेश्चन याद रहेंगे दोस्तों, इसलिए ये क्वेश्चन क्यूज आपके लिए लेकर आते हैं, वरना आपके पास भी बुक है, आप भी पढ़ सकते हैं। पर यहाँ पे अगर आप लोगों के फ़ायदे के लिए कुछ कहा जा रहा है तो वो कार्य कीजिए, क्योंकि इससे फ़ायदा आपको हो सकता है, बहुत सारे क्वेश्चन याद हो सकते हैं आपको। आंसर है it's a Trishala, note कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तीर्थ यात्रियों का राजकुमार इनमें से किसको दिया गया था? तीर्थ यात्रियों का राजकुमार कहा जाता था इनको। तो ऑप्शन है फहान, इत्सिंग, हवीन तसांग और मेगस्थनीज। तो चार ऑप्शन है। अगर आंसर पता है आपको तो प्लीज कमेंट कीजिए नीचे कमेंट बॉक्स में जल्दी। चलिए आंसर है दोस्तों it's a it's a B, Itsing को कहा जाता था तीर्थयात्रियों का राजकुमार। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, पृथ्वी शिखर सम्मेलन एक संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन कब आयोजित किया गया था? तो पृथ्वी समिट जो है इसको एक प्रमुख संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन कब आयोजित किया गया था? क्वेश्चन अब हम लोग आ चुके हैं ज्योग्राफी की तरफ, तो यहाँ से आंसर देना शुरू कीजिए आप लोग। जो भी कैंडिडेट ज्योग्राफी में थोड़ा वीक हैं वो थोड़ा ध्यान देंगे और क्वेश्चन को समझिएगा तब आंसर कीजिएगा। 92 is the right answer. ठीक है, बहुत लोग आंसर सही आ रहा है, पर जिनका भी आंसर गलत आ रहा है वो प्लीज़ बिल्कुल निराश ना होए। निराश होने से कुछ नहीं होता है। यहाँ पे आप लोग अपने आंसर करते रहें नीचे कमेंट बॉक्स में, और लास्ट में जब लगता है जो जो क्वेश्चन आपने गलत किए हैं उसको एक बार रीड डाउन करके पढ़ लिया कीजिए, वो सारी चीज़ें आपको क्लियर हो जाएंगी। ठीक है, चलिए जैविक विविधता पर सम्मेलन यानी कि सीबीटी कहते हैं इसको, the convention of biological diversity entered into force कब लागू किया गया था दोस्तों? तो ऑप्शन आपके सामने है, जनवरी 93 में, 92 दिसंबर में, या दिसंबर 93 में, या नवंबर 90 में। तो ऑप्शंस आपके सामने है, the convention of on biological diversity कब हुआ था शुरुआत? तो आंसर कीजिएगा दोस्तों, इट्स अ दिसंबर 1993 में। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। धरती का कठोर बाहरी भाग जिसमें परत और ऊपरी मंडल शामिल हैं उसे क्या कहा जाता है? चलिए ऑप्शंस आपके सामने है दोस्तों, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करते रहिएगा। आंसर होता है यहाँ पे इट्स अ सी, स्थल मंडल कहते हैं दोस्तों धरती के कठोर ऊपरी भाग को। अगला क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सा ग्रीन हाउस प्रभाव, यानी देखिए ग्रीन हाउस से क्वेश्चन RRB JEE में भी बहुत पूछे गए हैं अभी, तो प्लीज़ ये जो चैप्टर है एक्चुअली ग्रीन हाउस का प्रभाव, इफेक्ट, उसके जो, या फिर ग्रीन हाउस कब लाया गया, ग्रीन हाउस का पद्धति क्या है, सिद्धांत क्या है, उसके बारे में थोड़ा पढ़ लीजिएगा, क्योंकि ग्रीन हाउस से लगातार क्वेश्चन बन रहा है RRB JEE में भी। आंसर है दोस्तों यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड। जी हाँ, ग्रीन हाउस का सबसे प्रभावी प्रमुख कारण है उसका कौन सा, तो carbon dioxide. Okay, question number 15, पृथ्वी का सबसे बड़ा पारिस्थितिकी तंत्र क्या है? आंसर कीजिएगा दोस्तों नीचे कमेंट बॉक्स में। पृथ्वी का सबसे बड़ा पारिस्थितिकी यानी कि इकोसिस्टम कहते हैं वो है दोस्तों इट्स अ सी, स्थलमंडल। जी हाँ, नोट कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16, क्या कहता है कि इनमें से क्या ऐसा जैविक विविधता पर सम्मेलन का मुख्य उद्देश्य है? तो देखिए अभी ये क्वेश्चन रिपीट था, पर इसको समझिएगा क्योंकि क्वेश्चन घुमाकर पूछा गया है और इसे बड़े क्वेश्चन देखकर बिल्कुल ना घबराएं। और ये क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, इनफैक्ट RRB JEE में ऐसे क्वेश्चन बड़े बड़े पूछे गए थे, बट उनका सिंपल एक लाइन में आंसर होता है दोस्तों। तो यहाँ पे आंसर है इट्स अ डी, यानी कि ए, बी और सी आपका तीनों यहाँ पे सही है। इनका उद्देश्य जो है यानी कि जैविक विविधता का संरक्षण, जैविक विविधता के घटकों का टिकाऊ उपयोग करना और अनुवांशिक संसाधनों के उपयोग से उत्पन्न लाभों का निष्पक्ष और न्याय संगत साझाकरण करना। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 17 का आंसर कीजिएगा। इनमें से क्या वनों की कटाई का कारण मृदा अपरदन से सबसे अधिक प्रभावित होता है? ऑप्शन है आपके सामने local plant, ecological system, rain और नन ऑफ these. चलिए आंसर कीजिएगा 17 का जल्दी से दोस्तों। आंसर है यहाँ पे it's a B, ecological system यानी कि पारिस्थितिकीय प्रणाली। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर 18 का आंसर कीजिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा पर्यावरणीय गिरावट के लिए जिम्मेवार होता है? तो ऑप्शन है निरंतर मृदा का अपरदन होना, उच्च जनसंख्या वाले घनत्व का, या फिर हवा और पानी के औद्योगिक प्रदूषण का, या इनमें से सभी का। तो आंसर होता है दोस्तों इट्स अ डी, इनमें सभी का। निरंतर अपरदन होना मिट्टियों का, उच्च जनसंख्या का घनत्व होना, जिसका कारण बनता है पर्यावरण का पर्यावरणीय गिरावट। ठीक है, the factor responsible for the environment degradation. Okay, degradation. Question number 19 का आंसर कीजिएगा दोस्तों। औद्योगिक अपशिष्ट के कारण जल प्रदूषण को रोकने के लिए इनमें से कौन सा जलीय प्रभावी होता है? तो जलीय प्रभावी, जलीय पौधे प्रभावी होते हैं, माफ कीजिएगा क्वेश्चन है जलीय पौधे प्रभावी हैं, मतलब वो इफेक्टिव हैं। तो आंसर है दोस्तों इट्स ए जलकुंभी, वाटर हाइसिंथिक कहते हैं उसको, ठीक है, नोट कर लीजिएगा, जलकुंभी कहते हैं। अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी, अंटार्कटिका पर ओजोन, ओजोन जो परत है उसको होल की खोज कब की गई थी? जो अंटार्कटिका पर होल बने हैं, ये क्वेश्चन पूछा गया है कि सबसे ज़्यादा किस महासागर में सबसे ज़्यादा होल कहाँ पे स्थित है, जो अंतरिक्ष में मतलब जाने के लिए जो होल हो जाता है वो सबसे ज़्यादा कहाँ पे स्थित है? तो अंटार्कटिका महासागर राइट आंसर था। और यहाँ पे एक क्वेश्चन अब आ चुका है कि अंटार्कटिका पर ओजोन होल की खोज कब की गई थी? तो ये की गई थी दोस्तों 1984 में। नोट कर लीजिएगा, ये आंसर आपका बिल्कुल सही है जिन्होंने 84 किया है। ओके, अब क्यों दे, देखिए चलते हैं अब हम लोग इकोनॉमिक्स की तरफ, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए जो भी कैंडिडेट बैंकिंग से रिलेटेड हैं वो कैंडिडेट इस वीडियो को देखें, क्योंकि ये जो इकोनॉमिक्स से क्वेश्चन होते हैं वो भी इंपॉर्टेंट होते हैं इनके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। और यहाँ पे 21 से लेकर 30 तक जितने क्वेश्चन हैं, यानी कि 10 क्वेश्चन है ये, ये सभी के सभी ये आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। सो प्लीज़ यहाँ पे जितने क्वेश्चन हैं अटेंड करें, और ये क्वेश्चन RRB JE में भी पूछे गए हैं, इनमें से मैं अभी, अभी आपको आगे बताने वाला हूँ। चलिए आंसर कीजिएगा दोस्तों। यहाँ पे पहला 21 का आंसर कि इनमें से कौन सा संस्थान सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्योग के क्षेत्र में संवर्धन है और वित्त पोषण और विकास के लिए प्रमुख वित्तीय संस्थान के रूप में कार्यरत है। चलिए तो आंसर होता है दोस्तों it's a B, SIDBI. Note कर लीजिएगा आंसर क्या होगा यहाँ पे, सिडबी, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन नंबर 22, पीएसयू, ठीक है, के अधिकांश हिस्से जो पेड हैं, पेड लिख दिया यहाँ पे, पेड है, पेड पेड़ नहीं है समझिएगा, paid up share capital is held by, किसके पास होता है सबसे ज्यादा पीएसयू का अधिकांश हिस्सा। तो आंसर है दोस्तों यहाँ पे it's a B, government of India, यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट को। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर 23 का आंसर कीजिएगा, आईडीबीआई वाज एस्टैब्लिश्ड ऑन। चलिए आंसर कीजिएगा, ये क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट। आईडीबीआई जो बैंक है या संस्था है जो भी यहाँ पे है, ये इसका स्थापना कब हुआ था, ये क्वेश्चन पूछा गया है बैंक में आपके 2012-13 के एग्जाम में भी क्लर्क के। तो आंसर होता है दोस्तों इट्स ए जुलाई 64। जी हाँ, और आपको बताना है कि इसका मुख्यालय कहाँ है, हेडक्वार्टर कहाँ है। नीचे ये आपका आज का टास्क नंबर 1 है कि आईडीबीआई का हेडक्वार्टर के बारे में नीचे कमेंट जरूर करें। अगला क्वेश्चन, नाबार्ड कब अस्तित्व में आया है? तो नाबार्ड जो है ये आया है दोस्तों, आंसर कीजिएगा नीचे कमेंट बॉक्स में। यहाँ पे नाबार्ड जो आया है दोस्तों 1982 में आया है, 11 जून को। अब आपको यहाँ पे हेडक्वार्टर बताना है कि नाबार्ड का हेडक्वार्टर कहाँ है, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। अगला क्वेश्चन है, SBI was earlier known as, SBI किस नाम से जाना जाता था पहले? चलिए फटाफट आंसर कीजिएगा दोस्तों, ये जाना जाता था इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया के नाम से। क्वेश्चन यहाँ पे एक और टास्क है, टास्क नंबर 3 देता हूं मैं आपको। ये आपको बताना है कि एस का यहाँ पे मुख्यालय यानी कि हेडक्वार्टर नीचे कमेंट करिएगा। ओके, क्वेश्चन नंबर 26 का आंसर कीजिएगा, इनमें से कौन एक औद्योगिक वित्त संस्थान नहीं है? चलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और यहाँ पे जैसी नहीं वाले क्वेश्चन आए तो थोड़ा सा आपको ध्यान देना होगा। मैं बार बार आपको बताता हूँ कि टीसीएस ऐसे पैटर्न के क्वेश्चन सेट कर रही है। तो which was not industrial financial institution, तो आंसर है यहाँ पे दोस्तों it's a C NABARD. Okay, अगला क्वेश्चन है कि बैंकिंग सुधार से संबंधित नरसिम्हा समिति बनाई गई थी, इसको भारत में द्वारा श्री एम एस नरसिम्हा की अध्यक्षता में कब नियुक्त की गई थी? तो आंसर कीजिएगा दोस्तों, यहाँ पे ऑप्शन आपके सामने है अगस्त 90, अगस्त 91, जुलाई 92 या अप्रैल 91। तो आंसर है दोस्तों it's a B, note कर लीजिएगा अगस्त 1991 को। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों बैंक रेट। जी हाँ, बैंक दर जो है वो क्या होती है, बैंक रेट किसको कहा जाता है? तो ये एक लाइन में आपका आंसर है। वैसे तो बैंक रेट को डिफाइन करने का आंसर होगा कि at which the public borrow money from the commercial bank. या फिर देखिए बैंक रेट कौन डिसाइड करता है आपको पता है, तो बैंक रेट हर बैंक का जो है, बैंक हर बैंक है वो अपना अपना बैंक रेट डिसाइड करता है, पर जो इसको इसके बैंक रेट को कितना लोगों तक दिया जाए है ना, उसको डिसाइड करता है आरबीआई। अब आपको आरबीआई का हेडक्वार्टर बताना है, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके कि कहाँ होगा, ये आपका टास्क है। चलिए क्वेश्चन नंबर 29, भारतीय औद्योगिक विकास बैंक आईडीबीआई, अभी इसके बारे में हमने बताया कब एक बैंक के रूप में तब्दील हो चुका है। तो पहले एक ये संस्था थी और अब ये बैंक हो चुकी है। मैंने आपको थोड़ी देर पहले संस्था और बैंक जो भी है बोला है, तो उसका इसी कारण था बोलने का कि पहले ये संस्था थी और अब ये तब्दील हो चुका है एक बैंक में। तो कब हुआ था, चलिए आंसर कीजिएगा दोस्तों, 3 सेकंड आपके हैं यहाँ पे। तो ये हुआ था दोस्तों it's a 2004 ईस्वी में। ओके, नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 30, दुर्लभ मुद्रा कहते हैं जिसे, देखिए सॉफ्ट करेंसी हार्ड करेंसी बोलते हैं ना, तो हार्ड करेंसी जो है वो क्या है? तो हार्ड करेंसी जो है दोस्तों आपको पता होना चाहिए, आप लोग यूज़ करते हो डेली की दिनचर्या में, एक मुद्रा अपेक्षाकृत विश्वसनीय और स्थिर रहने वाली मुद्रा है। ओके, चलिए ध्यान दीजिएगा, a currency remains relatively reliable and the stable. आप किसी को पैसे देकर मतलब एक विश्वास जीत लो, इसलिए इसको कहा गया है रिलायबल। जैसे कि आप लोगों ने कहीं कहीं ज़मीन खरीदा होगा या ज़मीन खरीदोगे तो किसी को एडवांस देकर आप उस ज़मीन को कहीं बोल देते हो कि ना बेचें, तो वो सामने वाला बंदा जो है वो सिक्योर रहता है कि चलो पैसे हैं, एक सिक्योरिटी है, एक रिलायबिलिटी है, तो इसके चलते वो अपना ज़मीन नहीं बेचता। तो ये स्टेबल होना चाहिए, रिलायबल होना चाहिए। ओके, तो यहाँ पे हार्ड करेंसी कहलाता है वो।
इकतीसवां क्वेश्चन हम लोग आ चुके हैं दोस्तों पॉलिटी में। अब ये मैंने आपको बोला है कि पॉलिटी के दिए 10 क्वेश्चन का आंसर आप लोगों के लिए स्टैटिक जीके का काम करेगा, ठीक है। तो वन बाई वन करके इसका आंसर करते हैं। चलिए, राष्ट्रीय स्वयंसेवक, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का निर्माण कब हुआ था? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है दोस्तों। देखिए अभी 2019 से लेकर, है ना, 2019 से लेकर 2024 तक ये शासन रहेगा किसका? तो भारतीय जनता पार्टी का, ठीक है। भारतीय जनता पार्टी जो है ये सपोर्ट करती है संघ को। तो स, ये संघ का निर्माण कब किया गया था? तो ये संघीय ढांचा कुछ भी हो सकता है दोस्तों, ऐसा ये बिल्कुल मत सोचिएगा कि अपोजिशन का कुछ बातें हो रही है यहाँ पे। संघीय ढांचा के बारे में आप लोग संविधान में पढ़ेंगे, उसका एक ढांचा बनाया गया था और संघीय प्रणाली और आपका जो लोकतांत्रिक प्रणाली है ये दो भा, भाग में बटा हुआ है हमारा संविधान, ठीक है। अब बहुत सारे जो समय नेता थे वो चाहते तो इस संघीय प्रणाली को बंद कर देते हैं, संघ को बनने ही नहीं देते। पर पंडित जवाहरलाल नेहरू जब पहले प्रधानमंत्री थे उन्होंने कहा कि नहीं, संघ का होना बहुत जरूरी है, तो संघ को यहाँ पे स्थापित किया गया था। तो ये स्थापित किया गया था दोस्तों it's a सी, सन 1925 ईस्वी में स्थापित किया गया था, 27 सितंबर को, ठीक है। ये हमारा संविधान में लागू कब किया गया था? तो उन्नीस सौ छियालीस में ही इसको शामिल कर लिया गया था संविधान, सैंतालीस में, माफ़ कीजिएगा, उन्नीस सौ सैंतालीस में इसको शामिल किया गया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन संघ के बारे में, संघ के बारे में बोल रहा हूं, पर ये स्वयं सेवक संघ जो है इसका निर्माण हुआ था सन 1925 में, इसका आंसर है ये। अगला क्वेश्चन 32 का देखिएगा, राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ का मुख्यालय कहाँ है? तो ऑप्शन आपके सामने है, ये सामने है, सारे आंसर में से एक कोई है आंसर, राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ यानी कि खुद का सेवा करने वाला एक संघ, ठीक है, स्वयं सेवक, आप खुद ही रक्षा कर सकते हो अपनी और अपने परिवार की या अपने देश की, तो ये कहना है स्वयं सेवक का। तो यहाँ पे दोस्तों आंसर होगा it's a Nagpur. Note कर लीजिएगा, ये क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में आपके। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का स्थापना कौन किया था? तो ये इनका नाम है दोस्तों केशव बलिराम हेडगेवार, नोट कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन ये सारे इंपॉर्टेंट हैं, एग्जाम में बन सकते हैं, सो प्लीज एक बार कमेंट करते रहिएगा अगर आंसर आपको पता है तो। 34, भारतीय जनता पार्टी का स्थापना कब हुआ था? देखिए जाहिर सी बात है आपके देश में इसकी सरकार है भारतीय जनता पार्टी की, तो आपको जानना इसके बारे में, इसका इतिहास जानना बहुत जरूरी है। तो आपको पता होना चाहिए कि भारतीय जनता पार्टी की स्थापना कब हुआ था। तो ये हुआ था दोस्तों it's a B, 6 अप्रैल सोल उन्नीस सौ अस्सी ईस्वी को ही इसका निर्माण हुआ था, इसका स्थापना किया गया था। किसने स्थापना किया था ये आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। वैसे ये क्वेश्चन मैं आगे बताऊंगा आपको। देखिए भारतीय जनसंघ, ठीक है, भारतीय जनसंघ का स्थापना कब हुआ था? तो इसका आंसर कीजिएगा फटाफट नीचे कमेंट बॉक्स में, आंसर होगा दोस्तों। चलिए आपके पास है 3 सेकेंड, आंसर होगा दोस्तों इट्स सी, 21 अक्टूबर सन 1951 में जनसंघ की स्थापना हुई थी। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय जनता पार्टी का मुख्यालय कहाँ है? आखिर यहाँ पे बता ही दिया मैंने एक क्वेश्चन आपको इससे रिलेटेड, ये क्वेश्चन वैसे मैं पूछने वाला था आपसे, पर ये क्वेश्चन का आंसर कीजिएगा, it's an A New Delhi, Bharatiya Janata Party का मुख्यालय। और आपको बता दें कि अभी पूरे दुनिया में, पूरी दुनिया की बात कर लें अगर, तो सबसे महंगा है ना, सबसे कॉस्टली जो इनका मुख्यालय है किसी भी एक राजनीतिक दल का, तो वो है भारतीय जनता पार्टी का। ओके, अगला क्वेश्चन, भारतीय जनता पार्टी का चिन्ह क्या है? तो यानी कि उनका राष्ट्रीय नहीं, उनका एक चुनाव चिन्ह होता है हर दल का, तो यहाँ पे भारतीय जनता पार्टी का चुनावी चिन्ह क्या है, यहाँ पे क्वेश्चन होगा। आप तो सब जानते होंगे, आप लोगों ने वोट करके जिताया है मोदी जी को, तो यहाँ पे इसका आंसर है दोस्तों इट्स डी कमल। नोट कर लीजिएगा। आम आदमी पार्टी की स्थापना कब हुई? ये क्वेश्चन भी स्टैटिक जीके का एक इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आम आदमी पार्टी जो है इसकी सरकार कहाँ पे है, तो न्यू दिल्ली में है। और न्यू दिल्ली में है इसकी जो सीएम कौन है, तो ये भी मैंने आपको बताया है, अरविंद केजरीवाल है। ठीक है, तो ये आप आंसर नोट करके रखिएगा इतने। और यहाँ पे आंसर होगा इट्स अ बी, 2012 में हुई थी। बहुत सही आप लोग आंसर यहाँ पे कर रहे हैं, 26 नवंबर 2012 की स्थापना हुई थी इसकी। क्वेश्चन नंबर 39, भारत का पहला विधि और न्यायालय लॉ एंड जस्टिस के मंत्री कौन है? भारत के पहले, यहाँ पे फर्स्ट पूछा जा रहा है, ध्यान दीजिएगा, है ना, विधि यानी कि लॉ एंड जस्टिस के मंत्री कौन है? आंसर है दोस्तों it's a C, Bhimrao Ramji Ambedkar. Note कर लीजिएगा दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। क्वेश्चन नंबर 40, लोकसभा का उम्मीदवार होने के लिए अल्प अल्पमतम उम्र क्या होनी चाहिए, यानी कि सबसे कम एज क्या होनी चाहिए लोकसभा का सदस्य होने के लिए? तो आंसर है दोस्तों इट्स ए 25 ईयर, और राज्यसभा में तो वो 35 ईयर। ओके, तो ये नोट करके रखिएगा, इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन सारे के सारे। और आज हमारे साथ जितने भी मेरे भाई बंधु यहाँ पे जुड़कर सारे क्वेश्चन आंसर कर रहे थे, उनका बहुत बहुत तहे दिल से धन्यवाद है। और आउट ऑफ 40 आपने कितना सही किया ये नीचे कमेंट करके सभी लोग बताएंगे। आप सभी से रिक्वेस्ट है कि सभी लोग कमेंट करें कि आउट ऑफ 40 आपने कितना सही आंसर दिया है यहाँ पे और कितना गलत किया है। इसका बिना मतलब कि डीमोटिवेट मत होइएगा। यहाँ पे मैं इसलिए गलत ही पूछता हूँ आपसे कि मान लो अगर 25 क्वेश्चन गलत कर रहे हैं आप, तो तैयारी थोड़ी सी कमज़ोर है, इसलिए रोज़ क्यूज़ देखें आप लोग। क्यूज़ देखिएगा, क्वेश्चन दिमाग में बैठा रहेगा। क्यूज़ देखिएगा दिमाग, वहाँ पे जब भी आप क्वेश्चन आंसर करोगे एग्जाम में, वहाँ भी आपके सामने कंप्यूटर रहेगा, टिक करना है आगे बढ़ना, टिक करना आगे बढ़ना, तो चीज़ें अगर ध्यान में रहेंगी तो वो आपको हमेशा के लिए याद रहेंगी, क्वेश्चन रटना नहीं पड़ेगा, इसलिए ये क्यूज़ लेकर आया जाता है आपके लिए। ठीक है दोस्तों, तो चलिए आज हमारे साथ यहाँ बने रहे उसका बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को एक लाइक करके जाइएगा, आपके एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है कि हम लोग रोज़ आपके लिए ये क्यूज़ करा सकें। धन्यवाद, बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना।